हरे कृष्णा फ्रेंड्स, स्वागत है आपका mitaksh mom and recipe में। और जब आपका vrat में कुछ अच्छा खाने का मन हो ना तो आप ये लड्डू बना सकते हैं और आप इसे vrat में भी खा सकते हैं और जब मर्ज़ी आए तब खाइए और जितना मर्ज़ी आए उतना खाइए, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी भी हैं और इसे बनाना भी बहुत ही आसान है, क्योंकि हमने इसे कच्चे नारियल से बनाया है और साथ में हमने इसमें चीनी का भी यूज़ नहीं किया है। तो इसे कैसे बनाना है चलिए देखते हैं। आपको रेसिपी बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली है। तो इसके लिए हमें सबसे पहले लेना है कच्चे नारियल। तो यहाँ पर मैंने दो नारियल लिए हैं जिसे तोड़ कर और जिसकी ये गरी निकाल ली है। और अब हमें क्या करना है, इसका जो काला भाग है ना ऊपर का, इसको छिलनी से छील लेना है और इसे अलग कर देना है। तो इसे आप छिलनी से छील लेंगे और छीलने के बाद अब हमें इसे कट करना है। तो आप इसे चाकू से या ग्रेटर से ग्रेट कर लें, लेकिन चाकू से काटेंगे तो जल्दी हो जाता है। तो हम इसे जल्दी जल्दी छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लेंगे। तो इस तरह से जितना भी हमने दो नारियल लिए थे, दोनों नारियल इस तरह से छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लेंगे, ताकि जब हम इसे ग्राइंड करें ना तो बहुत सी बहुत ही आसानी से ये ग्राइंड हो जाए। तो ये देखिए यहाँ सारा नारियल मैंने इस तरह टुकड़ों में कट कर लिया है। अब हम मिक्सर जार लेंगे और इसमें पहले आधा नारियल डालेंगे और इसे, इसमें हमें पानी या दूध कुछ भी नहीं डालना है, केवल नारियल लेना है और मिक्सी में रखकर इसे पीस लेना है। जब हम इसे पीसेंगे ना तो ये एक बार में नहीं पीसने वाला है, बार बार थोड़ा रुक कर हमें इसे बीच बीच में चलाना है और वापस पीसना है। तीन से चार बार जब हम इसे पीसेंगे तब जाके ये बारीक पेस्ट में तैयार होगा। तो हमें इसका एकदम बारीक पेस्ट बनाना है। तो इसी तरह से सारा नारियल हम सूखा पीस लेंगे, हमें कोई पानी या दूध का यूज़ नहीं करना है और ये बहुत ही आसानी से पिस जाएगा। तो इस तरह से देखिए हमने इसका सारा पेस्ट बनाकर रेडी कर लिया है। अब हम गैस ऑन करेंगे और इसमें रखेंगे एक पैन और उसमें डालेंगे हम दो चम्मच घी और साथ में हमने यहाँ पर एक दो चम्मच डाले हैं किशमिश और थोड़े से ड्राई नट्स जो आपको पसंद हों वो आप इसमें डाल सकते हैं या ज़्यादा भी डाल सकते हैं। या मैंने आठ से दस काजू लिए हैं और आठ से दस बादाम और थोड़े किशमिश लिए हैं और इसे मीडियम फ्लेम पे हम भून कर इसका कलर चेंज होने तक इसे भून लेंगे। किशमिश अच्छे से फूल जाएँगे। तो अगर आप ज़्यादा ड्राई फ्रूट्स डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं या नहीं डालना चाहते हैं तो स्किप भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने ड्राई फ्रूट्स अच्छे से भून लिए हैं। अब हमें लेना है एक कप मूंगफली के दाने। तो मूंगफली के दाने लेकर अब हमें इसे भी जो बचा हुआ घी था उसमें ही डालना है और इसे रोस्ट कर लेना है। इसका कलर चेंज हो जाएगा।
और ये चटकती है तो इसकी चट-चट की आवाज़ भी आएगी, तो आपको ध्यान रखना इसे चलाते जाना है ताकि इसका कलर चेंज हो जाए। और मूंगफली हाई प्रोटीन होती है, बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होती है, तो आपको इसे डाइट में यूज़ करना ही चाहिए। तो आप जब इसे लड्डू बनाकर खाएंगे ना, और ख़ासकर vrat में, तो ये बहुत ही ज़्यादा एनर्जी देंगे आपको। तो इसीलिए हमने इसमें मूंगफली का यूज़ किया है। और देखिए हमारी मूंगफली अच्छे से रोस्ट हो गई है, इसका कलर चेंज हो गया है। तो अब हम इसे एक प्लेट में निकाल कर रख लेंगे। अब मूंगफली को निकालने के बाद जो बचा हुआ घी है ना, हमें और एक्स्ट्रा घी इसमें यूज़ नहीं करना है, इसमें ही डाल देंगे हम कच्चा नारियल जो हमने पेस्ट बनाकर रखा था, और इसे भी हम भून लेंगे। तो इसे लगातार चलाएंगे क्योंकि ये पैन में चिपकता भी है। और गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे क्योंकि हमें इसका हल्का सा कलर चेंज करना है, क्योंकि इसमें कोई खुशबू नहीं आने वाली है कि आपको पता लगेगा कि ये बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है, बस भुन गया है। बस हमें ध्यान रखना है कि इसका हल्का कलर चेंज हो जाए। तो आप गैस का फ्लेम तेज़ कर देंगे ना तो ये कुछ सेकंड में ही कलर चेंज हो जाएगा, तो वैसा नहीं करना है हमें, धीमी आंच में इसे भूनना है। पाँच से सात मिनट में बस ये भूनकर रेडी हो जाएगा। तो हम इसे एक अलग थाली में निकाल कर रख लेंगे। और साइड में हमने जो ड्राई नट्स रोस्ट करे हैं वो सारे नट्स भी हम रख देंगे ताकि अच्छे से ठंडे हो जाएं। और अब हमें फिर से पैन रखना है गैस पर और इसमें डालना है गुड़। तो गुड़ यहाँ पर हमने देसी जो गुड़ आता है ना वो लिया है, तो यहाँ कम से कम 200 ग्राम गुड़ लिया है। और आपके पास वो जो गुड़ की जो बट्टी आती है ना, तो उस तरह से आप दो गोले ले लें गुड़ के, उतना गुड़ बहुत पर्याप्त रहेगा। और अब गुड़ को हम डाल देंगे तोड़कर और साथ में डालेंगे आधा कप पानी और गैस ऑन कर देंगे और इसे गुड़ को पिघलने देंगे। तो गुड़ जब पिघलेगा ना तो हमें इसकी कोई चाशनी नहीं बनानी है, बस ये पिघल जाए और हल्की सी इसमें उबाल आ जाए तो इतना ही पिघलाना। तो हम इसे धीमी आंच में रख देंगे जब तक हमारा गुड़ पिघल रहा है, जब तक हमने जो नट्स लिए थे, मूंगफली ली थी, वो ठंडी हो जाएगी। तो ठंडी होने के बाद अब हम इसे पीस लेंगे, एकदम बारीक पेस्ट बनाना है। तो आप चाहें तो इसमें ड्राई फ्रूट्स डालकर उसे भी पीस लें, और अगर नहीं पीसना चाहते हैं तो उसे ऐसे ही चॉप्ड करके डालें, टुकड़ों में कट करके, तो वो भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो यहाँ पर मूंगफली के साथ हमने किशमिश, काजू, बादाम सब कुछ इसमें टुकड़ों में कट करके डाल दिया है। साथ में एक चम्मच इलायची पाउडर डाला है और इसे अच्छे से मिक्स होने देंगे। उसके पहले हम गुड़ देख लेते हैं जो हमने पिघलने के लिए रखा था। ये बहुत ही अच्छे से पिघल गया है और देखिए उबाल आने लगी है इसमें। तो जब इसमें दो मिनट तक अच्छे से उबाल आ जाएगी, आपको लगेगा कि हाँ ये चाशनी बनने लगी है, तो गैस का फ्लेम हम बंद कर देंगे और इसमें डाल देंगे जो हमने मिक्सचर रेडी किया है नारियल और ड्राई फ्रूट्स का, वो डालकर इसे चलाएंगे। गैस का फ्लेम हम बंद कर देंगे और फिर इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। अगर आपको ये गीला लगता है तो आप गैस ऑन करके दो मिनट और पका लें। तो देखिए इस तरह से इसे अच्छे से मिक्स करना है। बहुत ही आसान है, ना ही हमें कोई चाशनी बनाने की ज़रूरत है कि एक तार की चाशनी कि दो तार की, कि टाइट हो गया कि कुछ भी, ऐसा कुछ नहीं करना है। ये थोड़ा सा मैंने ग्रेटेड कोकोनट डाल दिया था। अगर आपने थोड़ा सा बचा लिया है कोकोनट तो डाल दें, नहीं तो मेरा बचा हुआ रखा था थोड़ा सा कोकोनट तो वो मैंने ग्रेट करके डाल दिया है। तो जब इसके बाइट्स आएंगे ना मुंह में तो वो भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो इसे भी अच्छे से मिक्स कर देंगे और बस हम इसे रख देंगे ठंडा होने के लिए। जब ये हल्का सा ठंडा हो जाएगा ना तब हम इसके लड्डू बनाएंगे, क्योंकि गरम-गरम में बनाएंगे तो हाथ जल जाएंगे और लड्डू भी नहीं बनेंगे। तो ये बहुत ही अच्छे से ठंडा हो गया है, हल्का सा गुनगुना है। तो आप इसमें थोड़ा सा अगर चाहें तो नारियल का बुरादा मिला दें, जो डेसिकेटेड कोकोनट होता है ना वो मिला दें तीन से चार चम्मच। तो उससे क्या होगा, हमारे लड्डू की क्वांटिटी भी ज़्यादा हो जाएगी और बाइंडिंग भी बहुत ही अच्छी होगी। वैसे ये जब ठंडा हो जाता है ना मिक्सचर तो इसकी बाइंडिंग अपने आप अच्छे से हो जाती है, लेकिन आप डेसिकेटेड कोकोनट मिला देंगे तो और भी ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो अगर आपको लगता है तो आप मिला दें, नहीं ज़रूरत लग रही है तो ना मिलाएं। अब देखिए इसके जो लड्डू हैं बहुत ही आसानी से बन जाएंगे, बस हमें इसे हाथों से दबाना है और शेप देना है। तो है ना नारियल के लड्डू बनाना बहुत ही आसान, खासकर कच्चे नारियल के लड्डू जो आप vrat में खा सकते हैं। तो इसी तरह से हम सारे लड्डू बनाकर रेडी कर लेंगे और ये मिक्सचर धीरे-धीरे ठंडा होता जाएगा और जितना ज़्यादा ठंडा होता जाएगा ना इसकी बाइंडिंग उतनी अच्छी होती जाएगी लड्डुओं की। तो ये बहुत ही अच्छे से हमारे जो लड्डू हैं वो बन गए हैं। तो आपको भी इसी तरह से लड्डू बनाना है। आप इसे एक से दो हफ्ते तक फ्रिज में स्टोर करके रखें और खा सकते हैं। बच्चों को भी बहुत ही अच्छे लगते हैं और हेल्थ के लिए भी अच्छे हैं। तो भगवान जी के प्रसाद के लिए भी आप इसे बना सकते हैं। तो आप इस तरह से कच्चे नारियल के लड्डू ज़रूर बनाइएगा और रेसिपी अच्छी लगे ना तो प्लीज़ इसी तरह की और भी अच्छी रेसिपीज़ के लिए सब्सक्राइब करें mitaksh mom and recipe. और अभी मैंने सूजी के लड्डू बनाए थे, सूजी और दूध को मिक्स करके हम कैसे लड्डू बना सकते हैं जिसमें बिल्कुल टाइम नहीं लगता है, बहुत ही टेस्टी बनते हैं, वो भी आप देख देख सकते हैं। बेसन के पेड़े, बहुत सारी मिठाई रेसिपीज़ हैं जिसे आप चेक कर सकते हैं और आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली हैं। और आगे भी मैं बहुत ही अच्छी अच्छी रेसिपीज़ लेके आऊँगी, तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।